Welcome to Zero Se Genius Tak. ये वीडियो क्विज टेस्ट बहुत ही स्पेशल होने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो क्विज टेस्ट में हम लोग देखेंगे भारतीय संविधान के इंपॉर्टेंट अनुच्छेदों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, भारतीय संविधान में कितने तरह के आपातकाल की व्यवस्था की गई है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। भारतीय संविधान में कितने तरह के आपातकाल हैं? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तीन तरह के। तो आइए देखते हैं कौन कौन सा है। पहला है आपका राष्ट्रीय आपातकाल, जो पहली बार चाइना युद्ध के समय उन्नीस सौ बासठ में लगा था, और ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत लगा था? अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत लगा था। राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन के अनुसार लगा था, अनुच्छेद तीन सौ बावन याद रखिएगा। दूसरा है राष्ट्रपति शासन। किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अनुसार लगता है। और तीसरा है वित्तीय आपातकाल, जो अनुच्छेद तीन सौ साठ के अंतर्गत लगता है, लेकिन हमारे भारत में अभी तक वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। ये भी सवाल पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में दिए गए हैं? ये सवाल एनटीपीसी एग्जाम अभी पूछा है। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में दिए गए हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भाग तीन में दिए गए हैं। मौलिक अधिकार पहले कितने थे? सात, लेकिन अब छह हो गए हैं। वर्तमान समय में मौलिक अधिकार कितने हो गए हैं? ध्यान रखिएगा, छह हो गए हैं, जो आपको पता है। ये चौवालीसवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार कर दिया गया, जो कि आपको पता है। और यहाँ सबसे बड़ी चीज, इंपॉर्टेंट चीज है कि मौलिक अधिकार की चर्चा किस अनुच्छेद में की गई है, तो ध्यान रखिएगा अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मौलिक अधिकार की चर्चा की गई है। ओके, आगे सवाल है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा राष्ट्रपति महाभियोग लगाया जाता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है, ध्यान से देखिए।
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है। महाभियोग लगाने की प्रक्रिया अमेरिका से ली गई है, अमेरिका के संविधान से ली गई है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा मौलिक अधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, उच्चतम न्यायालय, ये सब भारतीय संविधान ने अमेरिका के संविधान से लिया है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध संविधान संशोधन से है? यह भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध संविधान संशोधन से है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। संविधान संशोधन भारत की संसद करता है। संविधान संशोधन कौन करते हैं जी? भारत के संसद करते हैं। अनुच्छेद की संख्या प्रेजेंट टाइम में कितना है? 470, ये इंपॉर्टेंट है। अनुसूचियां की संख्या कितना है? 12 और भाग कितने हैं? 25। ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। प्रेजेंट टाइम में अनुच्छेदों की संख्या 470, अनुसूचियां 12, भाग 25 है। क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान के भाग टू में किसका वर्णन किया गया है? संविधान के भाग टू में किसका वर्णन किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नागरिकता का वर्णन किया गया है और इससे संबंधित अनुच्छेद है, नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद है, अनुच्छेद आर्टिकल पाँच से ग्यारह तक में आपके भारतीय नागरिकता से संबंधित बातों को कहा गया है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोकसभा का विघटन किस अनुच्छेद के तहत होता है? लोकसभा का विघटन किस अनुच्छेद के तहत होता है? आंसर हो जाएगा option number option number C, अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत। और लोकसभा का विघटन कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी करते हैं। लोकसभा का विघटन कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी करते हैं, अनुच्छेद पचासी वन के अंतर्गत। राज्यसभा एवं एक अस्थायी सदन है, इसको कभी भंग नहीं किया जा सकता। आपको पता है राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, इसे भंग नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर सेवन, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन के लिए ऑन कर लीजिए। धन्यवाद। आगे सवाल है, किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है?
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 19 ए के क या ए में दिया गया है, आपको पता है। और आपको ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? 16 नवंबर को मनाया जाता है। और एक सवाल यहाँ से ये भी है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको याद होना चाहिए 3 मई को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 8, राज्य भाषा संविधान के किस भाग से संबंधित है? राज्य भाषा संविधान के किस भाग से संबंधित है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भाग 17 से संबंधित है और इसकी चर्चा अनुच्छेद 343 में की गई है। आगे सवाल है, किस अनुच्छेद के तहत बाल श्रम का निषेध किया गया है, मना किया गया है, विरोध किया गया है? बच्चों से आप श्रम नहीं करवा सकते। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 23 के अंतर्गत मना किया गया है। और आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट सवाल है, हर साल बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? 12 जून को। ध्यान रखिएगा, 12 जून। क्वेश्चन नंबर 10, संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन का वर्णन किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 280 में। संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन का वर्णन है? अनुच्छेद 280 में, और इसकी गठन राष्ट्रपति करते हैं। इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। इनके अध्यक्ष कौन है? श्री नंद किशोर सिंह। 15वें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? श्री नंद किशोर सिंह। ध्यान रखिएगा। तो आपके लिए एक सवाल है, भारतीय संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर your इसके राइट आंसर। वीडियो आप चाहे तो अपने मित्रजनों में शेयर जरूर कर दीजिए और लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। हमारे साथ रेगुलर रहिए। वीडियो के प्रश्न तो आज बहुत ही अच्छे थे, आगे भी ऐसा ही रहेंगे। तो चलिए मिलता हूँ फिर अगला वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।